News Today Network, Uttarakhand का भरोसेमंद डिजिटल न्यूज़ चैनल।
नमस्कार, News Today Network के उत्तराखंड बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। इस खास बुलेटिन में हम आपको देवभूमि की हर छोटी बड़ी खबरों से रूबरू कराएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी हेडलाइन से। सीएम धामी ने सदन में की ये बड़ी घोषणाएं, आम जनता को मिलेगा इसका सीधा लाभ। अब हल्द्वानी जेल के बाहर भी होगा पुलिस का पहरा, जेल परिसर में खुलेगी पुलिस चौकी। मेडिकल कॉलेज में फूटा कोरोना बम, एमबीबीएस की सात छात्राएं मिली कोरोना पॉजिटिव। हल्द्वानी में आम आदमी पार्टी ने मुंह मीठा कर केंद्र सरकार के खिलाफ किया प्रदर्शन। अब ट्रैफिक नियम तोड़ने पर आम आदमी भी करवा सकता है चालान, बुलेटिन में जाने क्या है प्रोसेस। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक पदों पर निकाली सीधी भर्ती, 10 अक्टूबर तक करे ऑनलाइन आवेदन। अब खबरें विस्तार से। मुख्यमंत्री pushkar singh dhami ने सदन में बड़ी घोषणाएं की हैं। सीएम ने बिजली बिलों के फिक्स चार्ज में अगले तीन माह तक छूट देने का ऐलान किया है। साथ ही बिजली अधिभार में तीन माह की छूट देने की भी घोषणा की है। इतना ही नहीं, सीएम ने परिवहन विभाग में सेवायान कर में छह माह की छूट देने का भी ऐलान कर दिया है और इसी के साथ पंजीकरण प्रमाण पत्र के विलंब शुल्क में छह माह की छूट भी दे दी गई है। सीएम ने ऐलान करते हुए कहा कि अब पर्यावरण मित्र को आर्थिक सहायता मिलेगी। वहीं पेयजल विभाग में इकतीस दिसंबर तक एक साथ बिल जमा करने पर विलंब शुल्क न लेने की भी घोषणा की है। खबर हल्द्वानी जेल में खुलने जा रही पुलिस चौकी की। अब हल्द्वानी जेल के बाहर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। अब जेल के बाहर भी 24 घंटे पुलिस का एक जवान तैनात रहेगा। जेल के बाहर अब पुलिस एक चौकी की व्यवस्था करने जा रही है। इसके लिए आईजी कारागार से सहमति मिलने के बाद जमीन के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। आपको बता दें कि उप कारागार हल्द्वानी में बड़े अपराधियों के होने से असुरक्षा का खतरा बना रहता है। अपराधियों व आरोपितों का आना जाना लगा रहने से सुरक्षा के बारे में जेल प्रशासन की चिंता का अब समाधान होने जा रहा है, जिसके लिए जेल प्रशासन लंबे समय से कवायद कर रहा था। जेल अधीक्षक एस के सुखीजा ने बताया कि पुलिस चौकी में एक उप निरीक्षक, एक हेड कांस्टेबल व चार कांस्टेबल की नियुक्ति की जानी है, जिसमें शीघ्र ही जगह का चयन करके निर्माण व अन्य कार्य शुरू कर दिए जाएंगे। खबर राजकीय मेडिकल कॉलेज में कोरोना की दस्तक की। राजकीय मेडिकल कॉलेज में दो अन्य छात्राएं कोरोना संक्रमित पाई गई हैं। अब यह संख्या कुल सात हो गई है। यह सभी छात्राएं एमबीबीएस प्रथम वर्ष की है।
इन मामलों के सामने आने के बाद कॉलेज प्रशासन में हड़कंप मच गया है। वर्ष 2020 से 21 बैच की सभी 125 छात्रों के सैंपल को जांच के लिए भेज दिया गया है। कोरोना पॉजिटिव सैंपलों को आगे जांच के लिए डेल्टा वायरस के पता लगाने के लिए भेजा जाएगा। प्रभारी प्राचार्य प्रोफेसर जीएस तितियाल ने 29 अगस्त तक कक्षाओं को बंद करा दिया है। वहीं मैस के स्टाफ की भी कोरोना जांच कराई गई है। उन्होंने बताया कि संक्रमित हुई छात्राओं पर डॉक्टर नजर बनाए हुए हैं और अन्य बच्चों को बचाने के हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। खबर ट्रैफिक नियम तोड़ने पर चालान की। अब ऐप के माध्यम से केवल फोटो और वीडियो अपलोड करके आम जनता भी चालान करवा सकती है। जी हां, अगर आपको सड़क पर ट्रैफिक नियम तोड़ते हुए कोई दिखता है तो अब आप उत्तराखंड पुलिस के Traffic Eyes App का इस्तेमाल कर संबंधित व्यक्ति का चालान करा सकते हैं। आपको सिर्फ संबंधित व्यक्ति की यातायात नियम तोड़ते हुए फोटो या वीडियो इस ऐप पर अपलोड करनी होगी, जिस पर संबंधित जनपद पुलिस कार्यवाही करेगी। जानकारी देने वालों का नाम गोपनीय रखा जाएगा। आपको बता दें कि आप गूगल प्ले स्टोर से Uttarakhand Traffic Eyes App को डाउनलोड कर सकते हैं। खबर आम आदमी पार्टी द्वारा केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन की। आम आदमी पार्टी ने आज जलेबी बांटकर हल्द्वानी में अनोखे तरह से केंद्र सरकार का विरोध किया है। पार्टी के महानगर अध्यक्ष डिम्पल पांडे के नेतृत्व में आप कार्यकर्ताओं ने क्षेत्र की जनता को जलेबी बांटकर केंद्र सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया है। महानगर अध्यक्ष डिम्पल पांडे का कहना है कि केंद्र सरकार व राज्य सरकार द्वारा जनता से जलेबी की तरह झूठे और टेढ़े मेढ़े वादे करके सत्ता में आई है। बेरोजगारी का मुद्दा, बढ़ती महंगाई, पेट्रोल, डीजल, घरेलू गैस के बढ़ते दाम जैसे सभी विषयों पर सरकार पूरी तरह से फेल हो गई है। ऐसे में आम आदमी पार्टी जनता की आवाज़ बनकर सरकार का विरोध कर रही है और सरकार से मांग करती है कि जल्द बढ़े हुए दाम वापस लिए जाएं। पूरे देश में जो युवाओं को रोजगार देने की बात कही गई थी, उस पर अमल करते हुए युवाओं को रोजगार भी दिया जाए। ऐसे में विरोध करते हुए आम आदमी पार्टी ने जलेबी बनाकर आम जनता को खिलाई। खबर उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में भर्ती की। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने एक पदों पर सीधी भर्ती निकाली है। इस भर्ती में विभिन्न विभागों में समूह गौ के अंतर्गत वाहन चालक, प्रवर्तन चालक, डिस्पैच राइडर के पद हैं। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की अंतिम तिथि 10 अक्टूबर रखी गई है। उम्मीदवार की आयु इक्कीस वर्ष से कम और बयालीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। शैक्षिक योग्यता आठवीं पास निर्धारित की गई है। इसके साथ ही उम्मीदवारों के पास तीन साल से पाँच साल पुराना भारी हल्के परिवहन वाहन को चलाने का वैध चालक लाइसेंस होना अनिवार्य है। आवेदन शुल्क सामान्य वर्ग और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन सौ रुपये, जबकि अन्य वर्ग के लिए डेढ़ सौ रुपये रखा गया है। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा।
वेतनमान इक्कीस हजार से उनसठ हजार रुपये रखा गया है।
दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलो करें। नमस्कार।